प्यारे बच्चों, आपका हमारी Atma Academy चैनल में पुनः स्वागत है। हम बात Matrix की हमने की थी, डिटर्मिनेंट की की थी। फोर्थ चैप्टर जो NCERT का है उसका उसको हम डिस्कस कर रहे थे। इसमें हमने 4.1, 2, 3, 4 पढ़ा दिया है। <clears throat> इसमें Adjoint inverse निकालना इसके पहले वाले वीडियो में सिखा दिया है, कैसे Adjoint कैसे inverse निकलेगा। आज हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। 4.5 एक्सरसाइज आपकी उठाएंगे। एक्सरसाइज है 4.5, ठीक है। इसके क्वेश्चंस हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इसके बाद आर डी शर्मा डिस्कस करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। 4.5 का पहला क्वेश्चन है, एक डिटर्मिनेंट दी हुई है, Matrix दी हुई है, सॉरी 1 2 3 4, और इन्होंने कहा कि इसका Adjoint ए निकालिए। Adjoint ए आपको निकालना है। आपको Adjoint ए निकालना सिखाया गया है। इसके पहले वाला वीडियो जरूर से जरूर देख लेना, क्योंकि तभी आप इस क्वेश्चंस को लगा पाओगे, क्योंकि वहां Adjoint निकालना और inverse निकालना सिखाया गया है, ठीक है। हमने मान लिया Adjoint को हम हिंदी में क्या कहते थे, सहखंडज, सहखंडज, और कोफैक्टर को कहते थे सहखंड। हमने माना कि let cofactor of A is B, यानी कि ए का सहखंड हमने क्या मान लिया है, बी है। तो बी कैसे निकालेंगे, देखिए इसका सहखंड क्या, इसका कोफैक्टर क्या होता है, ए वन वन, इसका क्या होता है ए वन टू, इसका क्या होता है ए टू वन, इसका क्या होता है ए टू टू। पढ़ा है आपने। अब कैसे निकालेंगे, जब इसका कोफैक्टर निकालते हैं तो ये एक तो प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसे चलता है, इधर भी प्लस माइनस इधर भी प्लस माइनस, ठीक है, पहली चीज। तो ये प्लस में होगा, ये रो कटेगा कॉलम कटेगा, क्या बचेगा फोर, ये फोर हो गया। टू का निकालेंगे तो माइनस लगाएंगे क्योंकि प्लस माइनस होता है। रीजन मैंने बताया था कि आप हर एलिमेंट के साथ minus one to power row plus column लिखते हैं, इसलिए ऐसा होता है। जब यहां पहुंचेंगे तो ये रो कटेगा कॉलम कटेगा, क्या बचेगा थ्री। यहां पहुंचिए माइनस में आएगा। अब आप कहेंगे साहब प्लस माइनस प्लस, ऐसा नहीं होता है, इधर भी प्लस माइनस होना चाहिए, इधर भी अल्टरनेट प्लस माइनस होना चाहिए। तो यहां पहुंचेंगे रो कटेगा कॉलम कटेगा टू बचेगा। यहां पहुंचिए प्लस में आएगा, रो कॉलम और वन बचेगा। ये क्या निकला, ये हमने निकाला ए का कोफैक्टर। अब Adjoint ए क्या बताया गया था, Adjoint ऑफ ए बताया गया है ट्रांसपोज ऑफ बी। बी को ट्रांसपोज कर दीजिए, इसका परिवर्त आव्यूह निकाल दीजिए, मतलब इसके रो को कॉलम में चेंज कर दो, ये बन जाएगा four minus three minus two one. इस प्रकार से हम Adjoint निकालते हैं, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखिए। अब जो एक तरीके की Matrix होंगी उन्हें आपको अपने आप करना पड़ेगा। हमने टू क्रॉस टू का एक बताया। सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकेंड क्वेश्चन में थ्री क्रॉस थ्री की एक Matrix है, डिटर्मिनेंट है, बार बार सॉरी Matrix है। देखिए ए दिया हुआ है one minus one two two three five minus two zero one. इसको जरा एक बार जब कैलकुलेशन किया जाए ध्यान से देख लीजिएगा, क्योंकि होता क्या है कि जब वीडियो बनाया जाता है तो भले हम एक चीज़ रब कर दी गई, अब दोबारा वो गलती पकड़ में नहीं आती है, क्योंकि उसको तो यहाँ डिलीट हो गई, वहां पे या तो चेक करें हम। इसका भी Adjoint निकालना है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, वही चीज लेट इसका Adjoint निकालना है, Adjoint नहीं सहखंडज, इंग्लिश हिंदी में बार बार नहीं बताया जाएगा और हिंदी वालों को भी Adjoint ही बोला जाएगा, ठीक है। हमने मान लिया let cofactor of A is B, यानी कि ए के सभी एलिमेंट के कोफैक्टर की एक Matrix बनाई गई है। इसको बी की वैल्यू क्या है, कैसे लिख देंगे, लिखेंगे A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. हमने इसको निकालना सिखाया है आपको, ठीक है। तो हम चाहे तो A one one, A one two ये सब अलग अलग निकाल के रख सकते हैं, और हम चाहे तो इसको इसी में निकाल सकते हैं। तो आप अलग अलग निकालो चाहे इसी में निकालो, सिखाया गया है इसके पहले, इसको सीख लीजिएगा तभी इसको करिएगा, ठीक है। देखिए हम इसी में निकालते हैं, गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि गलती अगर हो गई तो गड़बड़ हो जाएगा। देखिए ध्यान से, इसी में हम निकालने जा रहे हैं। ए वन वन, यहां पे आइए, ब्रैकेट लगा दिया हमने, यहां पे आएंगे, रो कटेगा कॉलम कटेगा, थ्री वन जा थ्री माइनस फाइव जीरो जा जीरो, फिर माइनस में आएगा क्योंकि हमने पढ़ रखा है प्लस माइनस प्लस। यहां पे आइए, ये रो कट जाएगा कॉलम कट जाएगा, टू वन जा two minus five zero five two जा टेन, माइनस का टेन तो यहां हो जाएगा प्लस का टेन। फिर यहां पे आइए, ये रो कटेगा कॉलम कटेगा, टू जीरो जा जीरो माइनस थ्री टू जा सिक्स माइनस सिक्स, तो ये प्लस का सिक्स आएगा। कर लेंगे ऐसे, अगर नहीं करना चाहते तो A one one, A one two, A one three निकाल के फिर यहां रखिएगा, दो तरीके आपके पास हैं। फिर माइनस यहां पे आ जाओ, ये रो कट गया कॉलम कट गया, minus one into one minus one minus two zero जा जीरो, फिर प्लस आएगा, यहां पे आ गए, रो कट गया कॉलम कट गया, वन वन जा वन माइनस टू टू जा माइनस का फोर होगा तो प्लस का फोर हो जाएगा, फिर माइनस, ये रो कट गया कॉलम कट गया, वन जीरो जा जीरो माइनस टू वन जा टू प्लस का टू, तो यहाँ प्लस माइनस ही रहेगा। यहाँ पे आइए, फिर प्लस में रहेगा, ये रो कट गया कॉलम कट गया, minus one into five minus five minus three two जा सिक्स, फिर माइनस लगेगा, ये रो कट गया कॉलम कट गया, फाइव माइनस टू टू जा फोर, फिर प्लस में आएगा, रो कटा कॉलम कटा, three minus minus plus two. तो इस प्रकार से आपने इसको लिखा, समझ में आ गया होगा। इसको जब लिखेंगे आप तो क्या आएगा, zero, sorry three minus zero three, यह आएगा ट्वेल्व, माइनस का ट्वेल्व हो जाएगा, यह आएगा प्लस का सिक्स, यह आ जाएगा वन, यह आ जाएगा फाइव, यह आ जाएगा टू, यह आ जाएगा माइनस का इलेवन, ये हो जाएगा माइनस का वन, ये हो जाएगा फाइव। ये क्या निकला है, ये एक एक को फैक्टर की एक मैट्रिक्स निकली है। अब आपको जो Adjoint निकालना है, और Adjoint क्या भी हमने बताया, को फैक्टर ट्रांसपोज ऑफ बी। तो जब Adjoint निकालेंगे, Adjoint ऑफ ए, तो बी डैश करेंगे, तो इसका रो को कॉलम में कन्वर्ट कर दो, तो क्या आएगा, three minus twelve six one five two minus eleven minus one and five. इस प्रकार से Adjoint निकाला जाता है। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन देखिएगा। इसके पहले वाले वीडियो में पूरा मैंने एक्सप्लेन किया है कि कैसे Adjoint निकालते हैं, कैसे इनवर्स निकालते हैं, पूरा डिटेल बताया। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, ए दिया गया है, एक डिटर्मिनेंट दी गई है one minus one two three zero minus two one zero three, और कह रहे हैं यहां पर आप प्रूफ करके दिखाओ A into adjoint A is equal to determinant of A into I, यानी आपको Adjoint ए निकालना है। ठीक है, समझिए, सबसे पहले तो आप डिटर्मिनेंट निकाल लीजिएगा इसकी, determinant one minus one two three zero minus two one zero three, determinant निकालिए। इसका एक्सपेंशन आपने पढ़ा है, क्या तरीका होता है, वन लिखेंगे, रो कटेगा कॉलम कटेगा, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा, माइनस इसका इससे होगा, जीरो हो जाएगा। फिर यहां पे आ जाओ, यहां लिखेंगे तो माइनस का थ्री हो जाएगा, रो काटिए कॉलम काटिए, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का थ्री आएगा, माइनस इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आएगा। फिर प्लस का वन लिखेंगे, रो काटिए कॉलम काटिए, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा टू माइनस जीरो, ये तो जीरो हो गया, माइनस माइनस प्लस नाइन हो जाएगा, माइनस प्लस टू हो जाएगा, तो डिटर्मिनेंट वैल्यू क्या आ गई, इलेवन। इसको कहीं लिख लीजिएगा, यहां पर फिलहाल लिख ले रहे हैं अपनी जानकारी के लिए। ठीक है, इसके बाद Adjoint कैसे निकालेंगे, अभी हम बता चुके हैं कि इसका कोफैक्टर निकालते हैं। Let cofactor of A is B. तो बी कैसे निकालते हैं? A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. इसको पढ़ जरूर लीजिएगा तभी समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। देखिए इसको कैसे निकालेंगे, डायरेक्ट हम निकाले दे रहे हैं। यहां पे आ जाओ, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, जीरो माइनस जीरो, तो ये तो डायरेक्ट जीरो लिखे दे रहे हैं हम, ठीक। फिर क्या होगा, माइनस होगा। यहां पे आ जाओ, रो कटा कॉलम कटा, थ्री थ्री जा नाइन माइनस, ये इस, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा भाई, ये आपने रो काटा है कॉलम काटा है, थ्री थ्री जा nine minus two into one minus two, तो ये प्लस का टू हो जाएगा। आगे आओ, रो कट गया कॉलम कट गया, जीरो माइनस जीरो तो जीरो हो जाएगा। ये हो गया आपका। यहां पे आइए, यहां माइनस लगेगा, ब्रैकेट लगा दिया। यहां पे आएंगे, इस रो को काटो कॉलम को काटो, minus one into three minus three, फिर माइनस जीरो। यहां पे आओ, ब्रैकेट लगाइए, ये रो कट गया कॉलम कट गया, वन इंटू थ्री थ्री हो गया, minus two into one two हो गया। यहां पे आइए, रो कट गया कॉलम कट गया, zero minus zero minus minus one आएगा तो ये प्लस का वन हो गया। यहां पे आइए इस एलिमेंट के लिए, अब अगर आपने नहीं पढ़ा है तो समझ में नहीं आएगा क्या हो रहा है, ये कट गया वो कट गया क्या कट गया, ठीक है, इसको देख लीजिएगा, ये कट गया ये कट गया, तो ये आएगा टू माइनस जीरो, फिर माइनस लिखेंगे, ये रो कट गया कॉलम कट गया, one into two minus two आएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा। फिर यहाँ पे आइए, रो कटा कॉलम कटा, जीरो प्लस का थ्री हो जाएगा, यानी ये थ्री आएगा। तो ये क्या निकला आपका, ये को फैक्टर की डिटर्मिनेंट निकली है, मैट्रिक्स निकली है, सॉरी, जीरो माइनस इलेवन जीरो, ये हो जाएगा प्लस का थ्री, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा माइनस वन, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा माइनस का एट यानी एट, ये हो जाएगा थ्री। अब आपको निकालना क्या है, Adjoint ऑफ ए क्या होता है, ट्रांसपोज ऑफ बी। बी को ट्रांसपोज कर दो, ट्रांसपोज कर दो मतलब रो को कॉलम में और कॉलम को रो में कर दो। अब रो को कॉलम में करोगे तो कॉलम, अब ऐसा मत करना रो को कॉलम में कर रहे हैं कॉलम को रो में कर रहे हैं, रो को कॉलम में करोगे कॉलम अपने आप रो में हो जाएगा, ठीक है। तो ये जीरो माइनस इलेवन जीरो, ये आएगा three one minus one two eight three. ये क्या निकल आया, Adjoint ए। अब आपको क्या करना है, ए इंटू Adjoint ए करते हैं। अब ए इंटू Adjoint ए करने जा रहे हैं, देखिए जरा यहां पर लिखते हैं देखिए A into adjoint A, A into adjoint A, तो ए तो हमने ये लिख दिया और Adjoint इसके बगल में लिख दो, zero minus eleven zero three one minus one two eight three. अब मल्टीप्लाई करना आपको आता है, डिटर्मिनेंट का सॉरी Matrix का मल्टीप्लिकेशन आपको पढ़ाया गया है, उसको सिंपली इसको मल्टीप्लाई कर दो। तरीका क्या होता है देखिए ध्यान से, इसकी फर्स्ट रो का मल्टीप्लाई इसके फर्स्ट कॉलम से करते हैं तो zero into zero plus zero plus eleven आ जाएगा। यहां पे आ जाओ, first row second column, one into three three minus one और माइनस टू, यहां पे आ जाओ two minus eight plus six. Second row first column, three into zero zero, zero into zero two into zero zero हो जाएगा। यहां पे आ जाओ, three into three nine plus zero minus minus plus two, यहां पे आ जाइए three into two six, zero into eight plus का जीरो माइनस का सिक्स, यहां पे आ जाइए zero one into zero zero तो जीरो रहेगा सब पूरा, one into three three plus zero minus three, यहां पे आ जाएगा टू प्लस जीरो प्लस नाइन, तो ये क्या आ गया eleven zero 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 eleven zero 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 eleven. यहां से कॉमन है इलेवन, तो one zero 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 one zero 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 one, ये अभी हम बता चुके हैं, ये, ये डिटर्मिनेंट ऑफ ए है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए और ये क्या निकला है आइडेंटिटी Matrix. तो इस प्रकार से ये वेरीफाई करने के लिए आता है। तो this is the fourth question. Fifth question, six question और सेवेंथ एट्थ, इन सब में इनवर्स निकालना आपको सिखाया गया है। देखो इनवर्स का फॉर्मूला बताया गया था adjoint A upon determinant of A, तो Adjoint तो निकालना ही पड़ेगा और डिटर्मिनेंट ऑफ ए में कहा गया है कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो नहीं होनी चाहिए। व्युत्क्रम आव्यूह मैंने बताया था, व्युत्क्रम अव्यूह एक होता है, समझिएगा। देखिए Matrix टफ नहीं है, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप याद करना पड़ता है। इनवर्स निकालना सिखाया गया था, ए इनवर्स ये बताया गया था adjoint of A upon determinant of A, और शर्त क्या है, ये जीरो नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने कहा ए इनवर्स फाइंड करो अगर एग्जिस्ट करे। एग्जिस्ट करेगा मतलब क्या होता है, एग्जिस्ट करेगा मतलब होता है अगर ये जीरो आ जाएगा तो एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है। जैसे फिफ्थ क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, एक Matrix लिखी हुई है Two minus two four three, two minus two four three. तो सबसे पहले तो आपको Adjoint नहीं निकालना है, सबसे पहले आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है। डिटर्मिनेंट ऑफ ए लिखो चाहे डायरेक्ट ऐसे, ये मॉड नहीं है, ध्यान रखिएगा। Two minus two four three, क्या तरीका होता है इसका, ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस माइनस का एट प्लस का एट, ये फोर्टीन आ गया, यानी ये जीरो नहीं है। तो नहीं है का मतलब होता है कि यहां पर इनवर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अब इनवर्स के लिए क्या क्या निकालना पड़ेगा, Adjoint ए। क्या तरीका होता है, अभी हमने बताया है कि let cofactor of A is B, B का जो सहखंडज है वो क्या है, ए का सहखंडज क्या है, बी है। क्या निकालने का तरीका है, B is equal to A one one A one two, ये शो जरूर करेंगे, डायरेक्ट नहीं करेंगे, समझ लीजिएगा कि आपने शो नहीं किया डायरेक्ट आंसर लिख दिया, ऐसा नहीं चलेगा। A two one A two two A two three A three one A three two A three three, sorry ये तो टू क्रॉस टू की है, तो ज़्यादा इसमें नहीं करना है, ये टू क्रॉस टू की है, ये हो गया आपका। यहाँ पे आइए, ये कट गया है, ये कट गया, थ्री बचेगा। यहाँ पे आएंगे माइनस में आएगा, ये रो कॉलम कटेगा, फोर बचेगा। यहाँ पे आइए, ये कटेगा, माइनस टू यानी प्लस टू हो जाएगा, यहाँ पे टू बचेगा। Adjoint क्या होता है, बी का ट्रांसपोज होता है, यानी कि three minus four two two. अब अभी हमने बताया इनवर्स का फार्मूला क्या होता है, adjoint A upon determinant of A. ऐसा करो वन अपान फोर्टीन बाहर कर दो ये वाला, और ये लिख दो three two minus four two. अब चाहो तो यही आंसर लगा दो, या फोर्टीन को अंदर ले जाना चाहते हो तो फोर्टीन सबके साथ डिवाइड में आ जाएगा, इसको लोएस्ट टर्म में लिख दो, आंसर आ जाएगा। तो ये इनवर्स निकालने का तरीका है, ठीक है। एक एक आध और बता देते हैं, एक एट्थ क्वेश्चन देख लीजिएगा, सब एक जैसे हैं। सिक्स भी टू क्रॉस टू की एक डिटर्मिनेंट है, डिटर्मिनेंट ही बार बार निकलता है, मैट्रिक्स है। और अब यहाँ पर एट्थ एट्थ देख लीजिए। देखिए जब डिटर्मिनेंट निकालते हैं तो उसके एक्सपेंशन के लिए हमने कहा था कि वो वाली कॉलम या वो वाली रो चुनते हैं जहां जीरो ज्यादा हो। जैसे एट्थ क्वेश्चन में भी कहा गया है कि ए इनवर्स निकालो if exist, तो ए क्या दिया हुआ है, देखिए one zero zero one zero zero three three zero और फाइव टू माइनस वन। कहते हैं find A inverse if exist, अगर एग्जिस्ट करे तो। तो आप सबसे पहले डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालिए इसका, one three five zero three two zero zero one. इसमें साफ साफ दिख रहा है ये दो जीरो है, इसे खोल दीजिए, वन इंटू ये रो कट गया, कॉलम कट गया, थ्री माइनस जीरो, यानी डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या है थ्री, और ये जीरो नहीं है, यानी इनवर्स एग्जिस्ट करता है। अब इनवर्स निकालने के लिए क्या करेंगे, ये थ्री याद रखिएगा, फिर वही तरीका पीछे वाला कि let B is the cofactor of A, cofactor of A, A का जो कोफैक्टर है <coughs> वो बी है, तो बी कैसे निकलेगा, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. देखो ध्यान से, यहां पे आ जाइए, अभी हम बता चुके हैं पूरा, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, ये आएगा माइनस का थ्री, वो तो जीरो हो जाएगा, फिर यहां माइनस लगेगा, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, ये रो कट गया, ये कॉलम कट गया, रो कट गया, कॉलम कट गया, माइनस थ्री माइनस जीरो, फिर यहां पे आइए, रो कट गया, कॉलम कट गया, six minus fifteen, six minus fifteen, यहां पे आइए माइनस, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, जीरो माइनस जीरो जीरो रहेगा। यहां पे आइए, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, माइनस वन और ये जीरो, तो माइनस जीरो हो जाएगा। फिर यहां पे आइए, माइनस आएगा, रो कट गया, कॉलम कट गया, टू माइनस जीरो, यहां पे आइए प्लस रहेगा, रो कट गया, कॉलम कट गया, जीरो माइनस जीरो जीरो रहेगा, यहां माइनस रहेगा, रो कट गया, कॉलम कट गया, रो कट गया, कॉलम कट गया, जीरो माइनस जीरो जीरो रहेगा, यहाँ पे आइए रो कट गया, कॉलम कट गया, थ्री माइनस जीरो थ्री रहेगा। तो ये आपका क्या निकला, ये निकल रहा है ए का कोफैक्टर। कैसे निकलेगा देखिए, minus three three six minus fifteen minus nine zero minus one minus two zero zero three. अब आपको निकालना क्या है, adjoint of A. Adjoint of A क्या होता है, बी का ट्रांसपोज कर दिया जाए, कर दीजिए, minus three minus three three minus nine zero minus one minus two zero zero three. अब आपको ए इनवर्स निकालना है, क्या होता है, adjoint A upon determinant of A, रख दीजिए, आंसर आ गया।
ए इनवर्स क्या होता है, Adjoint A upon determinant of A, यानी वन अपान थ्री डिटर्मिनेंट होती है, अभी निकाल चुके हैं आप। और ये हो गया minus three, three minus nine, zero minus one minus two, zero zero three. अब चाहो तो थ्री को अंदर ले जाओ, डिटर्मिनेंट में पूरे में थ्री जाएगा तो ये माइनस वन बचेगा, ये वन बचेगा, ये माइनस थ्री बचेगा, zero minus one by three minus two by three zero zero one. इस प्रकार से इनवर्स निकाल सकते हैं। This is the eighth question. Randomly हम बता रहे हैं, नाइन्थ में भी ए इनवर्स है और टेंथ में भी ए इनवर्स है। एक और देख लीजिए, कोई टेंथ देख लीजिए, थोड़ा सा एक आध और हो जाएंगे फिर और अपने आप करिएगा। टेंथ में नंबर्स हैं, एलेवेंथ में ट्रिग्नोमेट्रिकल सिस्टम है, इसलिए इलेवन देख लीजिएगा, ठीक है। इलेवन देखिए, देखिए एलेवेंथ में ए गिवन है one zero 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 cos alpha sine alpha zero sine alpha minus. अब आप लोग सोच रहे होंगे इसमें बहुत सारे जीरो हैं इसलिए क्वेश्चन उठा लिया भाई साहब ने, ऐसा नहीं है, और नंबर सिस्टम में कोई दिक्कत नहीं, वन टू थ्री फोर दिया हुआ है। सबसे पहले आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है, क्या होता है one zero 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 cos alpha sine alpha zero sine alpha minus cos alpha. Determinant निकाल रहे हैं आप, पहली रो में दो जीरो हैं, कॉलम में भी हैं, इसी से खोल दो इसको, तो इसका ऐसे मल्टीप्लाई होगा minus cos square alpha minus sine square alpha, minus common ले लो तो आएगा कॉस स्क्वायर अल्फा प्लस ये क्या होता है वन, तो ये माइनस वन हो गया, is not equal to zero, यानी is not equal to zero मतलब होता है इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, क्योंकि आपसे कहेंगे इनवर्स फाइंड करो इफ एग्जिस्ट। अच्छा आप कहेंगे साहब जहां एग्जिस्ट ना करे तो, अरे भाई डिटर्मिनेंट निकाल लीजिए, अगर डिटर्मिनेंट जीरो आती है तो एग्जिस्ट नहीं करेगा, छोड़ दीजिए उसको उठा करके। फिर हम क्या करेंगे, let B is cofactor of A, cofactor of A, तो बी इज इक्वल टू, जैसा कि अभी निकालना सिखाया हमने, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. बस जैसा पीछे सवाल आप लगा चुके हैं, यहां पे लिखना है आपको, ये कट जाए, ये कट जाएगा, इसका मल्टीप्लाई ऐसे करेंगे तो माइनस कॉस स्क्वायर अल्फा और माइनस साइन स्क्वायर अल्फा ये आएगा। ऐसा करो, इसमें जगह चूंकि ज़्यादा चाहिए इसलिए बराबर पे मत लिखिए आप, यहां पे लिखिए Minus cos square alpha minus sine square alpha. यहाँ पे आइए, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस का कॉज अल्फा, इसका इससे हुआ इसका जीरो हो जाएगा, तो ऑलरेडी माइनस होता है तो ये माइनस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, अगला प्लस होगा, रो कटा कॉलम कटा, जीरो जीरो रहेगा। यहाँ पे आइए, माइनस में रहेगा, रो कट गया कॉलम कट गया, इसका जीरो इसका जीरो तो जीरो ही रहेगा, यहाँ पे प्लस में रहेगा, ठीक है, ब्रैकेट में लिखो ज़्यादा ठीक रहेगा। ये रो कट गया कॉलम कट गया, तो वन का इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये रो कटा है कॉलम कटेगा, वन का इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस का कॉज अल्फा, वो जीरो हो जाएगा। यहाँ पे आइए, प्लस में रहेगा, रो कटा कॉलम कटा, जीरो ही रहेगा, ठीक है। फिर यहाँ यहाँ प्लस में रहेगा, रो कट गया कॉलम कट गया, जीरो ही रहेगा। यहाँ पे आइए, रो कट गया माइनस में रहेगा, रो कट गया कॉलम कट गया तो साइन अल्फा आएगा। यहाँ पे आइए, प्लस में रहेगा, रो कट गया कॉलम कट गया, कॉज अल्फा रहेगा। समझ में आ गया होगा, पीछे वाले वीडियो में जरूर देख लीजिएगा इसको। देखिए यानी ये क्या आया है आपका, ये आया है वो माइनस वन निकला था डिटर्मिनेंट, वो ध्यान रखिएगा। ये कोफैक्टर की मैट्रिक्स बनी है बी, ये क्या आया है minus one cos alpha zero zero minus cos alpha zero zero minus sine alpha और कॉज अल्फा। ये क्या निकला है, ये इनके कोफैक्टर्स की मैट्रिक्स बनी है। अब आपको Adjoint ए निकालना है। Adjoint ए क्या होता है, Adjoint ए ट्रांसपोज बी का कर दो तो आएगा minus one cos alpha zero zero minus cos alpha zero zero minus sine alpha cos alpha. अब ए इनवर्स क्या होता है, adjoint A upon determinant of A. ये माइनस वन निकाल चुके, बाहर कर दो, वन अपान लिखो या ऐसे लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वैल्यू तो वही आनी है। तो आएगा minus one cos alpha zero zero cos alpha minus का zero zero minus sine alpha cos alpha. अगले स्टेप माइनस को अंदर ले जाओगे तो यहाँ सभी के साइन बदल जाएंगे, ठीक। तो इस प्रकार से इन्वर्स निकालेंगे। This is the end of this exercise. दो चार क्वेश्चन हमने बताए हैं, दो चार अपने आप लगाओ। Okay, next video next.